Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम पढ़ेंगे Pharmacotherapeutics में सेंट्रल नर्वस सिस्टम की पाँचवें नंबर की डिजीज़ है माइग्रेन। माइग्रेन आप सभी जानते हैं, माइग्रेन मतलब होता है हमारे सर में जो बहुत भयंकर वाला जो दर्द होता है उसको हम माइग्रेन कहते हैं। तो migraine is a type of headache. जो माइग्रेन होता है वो एक तरीके का हेडेक होता है। Headache is defined in the head. जो हेडेक है वो हमारे हेड में होता है। That is located above the eye, जो हमारे आँखों के ऊपर, आँखों के ऊपर जो हमारा हेड होता है, और the ear behind the head, और जो ईयर के साइड से, बिहाइंड का मतलब होता है पीछे, और in the back of upper neck, पीछे नेक से ऊपर। तो ये जो हमारा हेड है इसी में दर्द होता है, पेन का सेंसेशन होता है, तो उसको हम माइग्रेन कहते हैं। Headache is also known as cephalalgia. The words comes from Greek. ये जो वर्ड है वो ग्रीक से आया है। किफेले मीन्स हेड और एल्गोस मतलब होता है पेन, मतलब हमारे हेड में पेन होना ये हमारा माइग्रेन कहलाता है। अब इसके टाइप्स देख लेते हैं। ये तीन तरीके का होता है। फर्स्ट है कॉम्प्लिकेटेड माइग्रेन। इसमें क्या होता है, ये around fifty to twenty percent of migraine होता है। पेशेंट इसको एक्सपीरियंस करता है, अपने सेंसरी ऑर्गन्स में पेन होता है, ठीक है। फिर कॉमन माइग्रेन मतलब जो नॉर्मल कॉमन कॉमनली होता है। This type of migraine occur without the warning and aura may give it may it has similar symptoms but that phase does not occur. इसमें क्या होता है कि कॉमन तरीके का होता है जिसमें बिना वार्निंग के मतलब अचानक से आ जाता है और हमारे सेंसरी ऑर्गन है वो भी वर्क नहीं कर पाते अच्छे से, तो ये कॉमन माइग्रेन होता है। फिर hemiplegic migraine, this type of migraine cause temporary paralysis. जब हमारी बॉडी पैरालाइज कंडीशन में हो जाती है, जिसको कहते नहीं है नॉर्मली भाषा में नहीं वो बोलते हैं, जैसे नहीं लकवा मार गया बोलते हैं नॉर्मल भाषा में, तो टेम्परेरी का मतलब थोड़ी देर के लिए बॉडी एकदम पैरालाइज हो जाती है, तो उसको हेमीप्लेगिक माइग्रेन कहते हैं। अब हम जानते हैं इसकी एटियोपैथोजेनेसिस, मतलब ये किस किस कारण से होता है, इसकी एटियोपैथोजेनेसिस की इसकी पूरी प्रोसेस क्या है हमारी बॉडी में होने की। तो पहले अगर इसकी एटियोलॉजी देखते हैं तो फैमिली हिस्ट्री, मतलब अगर आप किसी घर में अगर आपके ये किसी को है तो आपको भी हो सकता है। एज की वजह से भी हो सकता है migraine. Usually begins in adult. आजकल तो ये कॉमन बीमारी हो गई है माइग्रेन, क्योंकि आजकल का जो यंग यूथ है वो इतना ज़्यादा सोचने लगा है कि उसका जो ब्रेन है वो भी डिसबैलेंस हो जाता है, जिसकी वजह से माइग्रेन हो जाता है। अब देखते हैं ये किस रीज़न से हमें माइग्रेन होता है, इतने इतनी एज में होता है, सेक्स मतलब ये भी देखते हैं मेल्स में या फीमेल में, फीमेल में ज़्यादा रिस्क होता है माइग्रेन का। फिर हम देखते हैं इसकी इटियोपैथोजेनेसिस, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही ध्यान से आप लोग समझ लेना। I hope अगर आपको कोई डाउट रह जाए तो आप प्लीज़ पूछ सकते हैं, कमेंट में ज़रूर बताएं, मैं इसका आंसर दूंगी। तो अब हम इसको स्टार्ट करते हैं, बहुत अच्छे से सुनना और समझना कि मैं क्या बोल रही हूँ, किस तरीके से ये हमारी बॉडी में माइग्रेन, किस तरीके से पेन का सेंसेशन होता है। सबसे पहले तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, हमारा जो ब्रेन है उसकी जो मेम्ब्रेन होती है, मतलब जो ब्रेन की और स्पाइनल कॉर्ड की जो ऊपर की कवरिंग होती है, उसको हम कहते हैं मेनिंजाइटिस, मतलब मेनिंजिस। मेनिंजिस का मतलब होता है कि जो ब्रेन में जो ओपनिंग कवरिंग होती है वो मेनिंजिस की बनी हुई होती है, तो उसको हम मेनिंजिस कहते हैं। ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड दोनों में होती है। हाँ, जैसे कि हम सभी जानते हैं कि हमारी बॉडी में पूरी न्यूरॉन्स पूरे में भरे हुए हैं, उसमें न्यूरोट्रांसमीटर भी होते हैं, केमिकल्स भी होते हैं जो कि हमारी मसल्स में रिलीज़ होते हैं, हमारे ब्रेन में, ब्रेन तक पहुंचते हैं। तो उसके जो टर्मिनल्स होते हैं वो हमारे ब्रेन के अंदर ही होंगे। ये ब्रेन की, ब्रेन की कवरिंग है, मतलब ये लेयर है, इसके अंदर ये न्यूरो बहुत सारे होते हैं, ये तो मैंने एक टर्मिनल बनाया है, बहुत सारे होते हैं। तो क्या होता है इन टर्मिनल्स में जो ये लास्ट का ये पार्ट होता है ये टर्मिनल्स का, ये कुछ केमिकल्स रिलीज़ करते हैं। ये क्यों रिलीज़ करते हैं ये आज तक किसी को नहीं पता है, ये ड्यू टू अननोन रीज़न आज तक इस पर रिसर्च हो रही है कि ये क्यों रिलीज़ होते हैं, क्यों रिलीज़ होते हैं हमारी बॉडी में, तो ये हमें किसी को नहीं पता है। तो बस आप इतना समझ लीजिए कि ये रिलीज़ होते हैं, जिसका नाम होता है नोसिसेप्टिव रिसेप्टर रिलीज़ होते हैं। ये रिसेप्टर क्या करते हैं, चार चीज़ें हमारी बॉडी में रिलीज़ करते हैं। फर्स्ट है वैसोएक्टिव, दूसरा पेप्टाइड और सबस्ट्रेट पी और C G R P calcitonin gene related peptide. ये चार चीज़ें ये हमारी बॉडी में रिलीज़ करते हैं, जिसमें से क्या होता है कि इसमें से ये जो केमिकल्स हैं वो पहुंचते हैं हमारे ब्लड वेसल्स के पास। ये ये जो रिसेप्टर है ना, ये जो चार रिसेप्टर रिलीज़ हुए हुए हैं, ये हमारे जैसे ये ब्लड वेसल है, ब्लड वेसल्स पे भी ये रिसेप्टर प्रेजेंट रहते हैं। ये जब रिलीज़ होते हैं तो हमारे ब्लड में तो ये पहुंचेंगे। ब्लड में क्या करते हैं, ये जो रिसेप्टर प्रेजेंट रहते हैं पहले से इसको ये एक्टिव कर देते हैं। जब ये एक्टिव हो जाते हैं तो ये क्या करते हैं, ये जो हमारी ब्लड की जो वेसल्स की जो चौड़ाई है उसको बढ़ा देते हैं। जैसे कि ये है, इसको बड़ा कर देते हैं, जिसकी वजह से ये वैसो डायलेट कर देते हैं। वैसो डायलेट कर देंगे तो हमारी जो ब्लड वेसल है वो रप्चर हो जाएगी, जिसकी वजह से वैस्कुलर लीकेज हो जाता है। लीकेज होने की वजह से कुछ और होता है। पहले ये देख लिया कि वैसोडायलेटर जब जब ये उसको चौड़ा कर देते हैं, जिसकी वजह से जो हमारे ब्लड में मास्ट सेल्स होती है तो वो बाहर आ जाती है। वो क्या करती है कि हिस्टामिन रिलीज़ करती है और प्रोस्टाग्लैंडिन। हम सभी ये जानते हैं कि इन्फ्लेमेशन के लिए प्रोस्टाग्लैंडिन मस्ट रहता है। प्रोस्टाग्लैंडिन हमारे बॉडी में स्वेलिंग, इन्फ्लेमेशन, पेन, इन सब का सेंसेशन कराता है, जिसकी वजह से ये हमारे ब्लड में रिलीज़ होने लगते हैं। मास्ट सेल क्या कराती है, इन दोनों को रिलीज़ कराती है, जिसकी वजह से हमारे वैसोडायलेट ब्लड में ये रिलीज़ हो जाते हैं दोनों चीज़ें। अब जब ये लीकेज होगा, जब ये दोनों चीज़ें हमारे ब्लड में प्रेजेंट हो गई, मतलब रिलीज़ हो गई, और वो ब्लड से बाहर भी आ, ब्लड हमारे ब्लड वेसल से बाहर भी आ गया, फिर ये क्या करता है, जो ब्लड है वो पहुँच जाता है हमारे ब्रेन तक। जैसे अगर ये ब्रेन तक पहुँच जाता है, उससे पहले क्या होता है, हमारे जो न्यूरॉन्स हैं, न्यूरोजेनिक इन्फ्लेमेशन होता है। जब ये हिस्टामिन और प्रोस्टाग्लैंडिन हमारे ब्लड में रिलीज़ हो जाते हैं, जिसकी वजह से जो हमारा न्यूरोजेनिक इन्फ्लेमेशन हमारी बॉडी में कॉज हो जाता है, ये इन्फ्लेमेशन क्या करता है, हमारे ब्रेन तक पहुंचता है। हमारे ब्रेन में कॉर्टेक्स रीजन के ये ट्राइजेमिनल न्यूक्लियस प्रेजेंट रहता है। ट्राइजेमिनल न्यूक्लियस क्या करता है, हमें पेन का सेंसेशन कराता है। जब ये इन्फ्लेमेशन यहाँ तक पहुँच जाता है, तब ये हमारे कॉर्टेक्स रीजन में, जो हमारे ब्रेन के मेन पार्ट में दर्द होता है ना, पीछे वाले पार्ट में, तो उस जगह पे जब ये ब्लड पहुँचेगा तो वो हमें पेन का सेंसेशन कराता है। तो ये होती है पूरी हमारे ब्रेन की इटियोपैथोजेनेसिस की किस वजह से हमें माइग्रेन होता है, यही इसका रीज़न है। I hope आपको समझ में आएगा। अगर कोई रीज़न, अगर जैसे कोई भी डाउट है तो आप हमसे पूछ लो कमेंट में, तो मैं आपको बता दूंगी। ये वैसे अगर आपको लिखना है एग्ज़ाम में तो ये बेस्ट है। अगर आप ध्यान से देख लो इस, इसको, इससे शॉर्ट कहीं नहीं मिलेगा आपको। इतनी मेहनत से लिख, लिखते हैं तो प्लीज़ देखा तो करो, ठीक है। तो अब इसकी देखते हैं हम क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन। अच्छा लगो तो देखो, मैं ये फोर्स थोड़ी ना किसी को करती हूँ, ठीक है। तो आप पढ़ते हैं क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन। तो जिसकी वजह से अगर आपको ब्रेन में प्रॉब्लम होगी तो आपको नोजिया भी होगा, वॉमिटिंग भी होता है, ब्लड विजन होगी, मतलब जी मिथलाएगा, चक्कर आएंगे, देखने में दिक्कत होगी, sensitivity to light and noise, मतलब जो लाइट है उसमें सेंसिटिविटी देखने में दिक्कत होगी, जैसे तेज़ लाइट डाल दो आंखों पे तो दिक्कत होती है, बहुत ज़्यादा शोर शराबे से दिक्कत होगी, फीलिंग कोल्ड एंड स्वेटी, आप बहुत ज़्यादा ठंडी महसूस करेंगे और बहुत ज़्यादा पसीना भी आएगा। फिर इन डिफ़िकल्टी इन स्पीकिंग, बोलने में भी दिक्कत होगी। फिर इंक्रीज यूरिनेशन, यूरिनेशन बहुत ज़्यादा रहेगा। अब हम पढ़ते हैं नॉन फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट, मतलब इसको किस किस तरीके से हम बिना मेडिसिन के कैसे थोड़ा सा प्रिवेंट कर सकते हैं। तो the patient should rest in a dark quiet and cool room. ये रेस्ट करे पेशेंट ज़्यादा से ज़्यादा, डार्क रूम में रहे, अंधेरे में चुप शांति वाली जगह पे रहे और ठंडक वाली जगह पे रहे। His or her sleep in massage, मतलब इसको मसाज करानी चाहिए अपनी बॉडी को रिलैक्स करने के लिए। He or she should do yoga करना चाहिए, मेडिटेशन करनी चाहिए, जिसकी हम अपनी बॉडी को काम कर सकें, शांत कर सकें। अब हम पढ़ते हैं फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट की कौन कौन सी मेडिसिन प्रोवाइड की जाती हैं। सबसे पहले सुमाट्रिप्टन, ये होती है एक मेडिसिन, वेरापामिल देते हैं, इरिनुमाब देते हैं, एटिनोल देते हैं, वेलपोरिक एसिड देते हैं और राइबोफ्लेविन देते हैं। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को like, comment and subscribe to my channel और वीडियो को शेयर कर देना। इतना इजी लिखा है मैंने, तो प्लीज़ इसको शेयर ज़रूर कर देना कि बहुत ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपके क्लासमेट्स ये सब इसको ईजीली वे में पढ़ सकें और समझ सकें। Thank you for watching this video. Take care, bye.